गर से जब निकला तो मेरे घर में ही एक चोटा सा मंदिर है और वहाँ पे गायत्री मा की स्थापना है वहाँ पूज़रा अरशना करके मेरी मा के चरंट्स पर्ष करके मैं निकला हूँ किस्ताद की चुनोती देखते हैं देखिए चुनोती मैं स्विकार करता हूँ शीर्ष मित्रुत्व प्रदानमंत्री शी नरेद्र मोदी जी अमित्वाई शाह जेपी नट्टा जी हमारे नेता देवंद्र पड्नवी जी ने जो शिमेदारी मेरे कंदों पर डाली है जो विश नामांकन भरने की रैली नहीं है यह विजाई रैली है आज हमारा विजाई निश्चित हो चुका है यह इस इचान्य मुंबई से मीर कोटेजा जी नरेंद्र मोदी का समर्दन देने के लिए लाखों के ओड से चुनके आएंगे इस इचान्य मुंबई में भारतिय जनता प पॉर्म बरने के लिए यहां पर आये हैं और इस आने वाले 20 मैं को इसी यह जो आये है इसे कई गुना आप वोट के इसमें आप देखोगे और चार तरीक को यह मुंबई में पहली सिट कोई चुनके आएगी और भारी मत से चुनके आएगी वह इसान्य मुंबई की रहेग जो चान चुके हैं एक तरफ राएल गांधी है एक तरफ नरेंद्र मुदी जी है राएल गांधी के आतमे देश उरक्षित है या नरेंद्र मुदी जी के हर भारतिjenigen इंसान हर नागरिक यही चाहता है कब वोटिंग का दिन आये और गब मैं कमल के आगे का बटन दबा के मा विरोधक बोलना राहे तिवी अम कस है कोत है आज ये तुमी पपली बहुं बगाल विजे आज अपले महाराष्ट्रा चे भुप मुख्य मंत्री देवेंदर भणमी जी अरेली तालीली आहे आनि हा जनसेलाब यवडा प्रचंड या ठिकानी आहे अमचा विजे निच्चित इस हांओ तो लोको परेंगे और हम लोग पूरा करके रहेंगे देश्वासी पूरा करके रहेंगे देश्वाची पूरे नरेंद्र मोदीजी के साथ है नरेंद्र मोदीजी फिर से तीसरे बार हमारे पंतपरदान बन रहे हैं यह निक्षित है अब अच्छा नतिजा सब पप्लिकों मिलने वह रहा है अब की बार 400 पार अब की बार 400 पार अब की बार 400 पार परिवार के सब भी सद्द्र से आप देख रहे हैं कि वह तरह लोग उनको आज पर देने के लिए अब पीछे देख रहे होगे जरूरत नहीं लोगों के दील आइक हुए हुए है आप देखिए बीजेपी का हर चोटा बड़ा कारेकर्टा मीर कोटेचा के साथ खड़ा हुआ है अब की बार चोटा बार रामलक्षमान जान की रामलक्षमान जान की रामलक्षमान जान की हमारे महायूती के मीरभाई कोटेचा यह सिर्फ रैली सबफिट कर रहे हैं आगे निकल रहे हैं और हमारा यह एक प्रगर का वीजय है देख सकते हैं ठिक इसनी भारी संक्या में हमारे महा युदि के बतानी कारे और जारी करता लोगि यह हां जम्हे निस भार हमारी वीजा इस पक्या बार 200 वह कि अपना रिया जाी हमेरा नियुद है एलाग आया मदे इन मनजभाहिन देकिल आप्चा सेवा के लिए आप भारतिय जनता पार्थी चे उमेद्वार मेर पूटे जाओं इस बहुत संके बताने रिओड़ने न रहे आप आप शरकार पहीला आमीत्या दुशी मेर भाहिन सादी अपला धरत ले गयास सिलिंडर सर्फ गवारत को लेके लोग नरेंडर मोधी के विचार को लेके शेक्षा संटा जो बिकसी भारत हो रहा है उस भारत के विचार में सब्सक्राइब पीड़ी आज आपे नामांका नर्थ बढ़ने के लिए नीर कोटेज आप देखना चाहते हो तो कुछ लोग अपने परिवार को लेके चलते हैं लेकिने भारत के शंता पार्टी है जो खार्य करता और देश को लेके चलती है हमारे साथ अजित दादा पवार जी है हमारे साथ इकनाची शिंदे जी है हमारे साथ मोधी जी को विचार को लेके राज ठाकर जीने भी नोधी जी को सपोर्ट किया हुआ है तो आदर्या राज साब ठाकर का महाराश्चा नाउनिर्वान से लेके भी सारे कारे करते सब लोग अपने दिल और जान से हमारा भगवा जंड़ा लेके अपना निला जंड़ा लेके सब एक दिल से काम कर रहे है इसलिए शिंदे साथ के आदेश पे यह सीट हम लोग जिता के लाएंगे बहुत बारी मतों से जिता के लाएंगे यह नामानकर रहली आपने देख लिया है यह नामानकर रहली इतना बड़ा है इससे कितने दुना वोटिंग आपने महाईति के उमिद्वार जो मेरी जी कोटजा साहब है उनको चुन्ने सव टकका चुनके लाएंगे और फिर एक बार मोधी जी कुंतप्रदान बनने के लिए आज की पुरी जी ताकत है वो लगी हुई है ताकत के इससाब से आपने देखेंगे तो इतनी मेरी भीर से जो रामानकर के लोग मतदार आये हैं हमें उमिद है कि बहुत भारी ओर से मेरी जी कोटजा साहब चुनके आएंगे यह बचंड बहुमतों से चुनाव में चुनके आने वाले और जैसे आपने देखा मोधी लेयर बहुत ज्यादा बड़ी इस बार है अरबार से बड़ी मोधी लेयर इस बार है यह कोटजा कहना चाहूंगा कि आप देख सकते हो यह तो जन्ता का सपोर्ट कैसा है अब यह लेयर देखो आप आपको समझ जाएगा क्या है यह तूफान यह लेयर है यह आपको समझ जाएगा